दर्यक आदिवासी जे समूँ छे प्रतिक तरीके लोगों ओडखावाजे जने टैटू के अचे पोताना बाजू उपर के कमर मां के एक चोकक स्थान पर एक टैटू करवानू होई छे जना कारणी आदिवासी जाती नी ओडख थाई जाए एकले प्रक्रुती ना एलोको पूजक वाई छे खास करीने एमा जोई है तो अलग धार्मिक मान्यताने विदिविधानों जोवा मणे छे भूत प्रेत अने जादूनू महत्वचे एलोको आत्मामा मा माने छे पूनर्ज जोड़ो छे एना द्वारा जे नियमों नक्की करवा मा आव्या होई छे ए नियमों तमाने बाधित वाई छे और निशेदोनी अंदर पन एटली ज मजबूत आई थी एनू पालन करवानू होई छे ले आदिवासी संस्कृती ना संदर्मा जोए तो आदिवासीयों ना लक प्र bunlar अनूसूचीत जन जानाती जहे एननी वंशियता ना संौची ना संदर्मा जोए तो यत त्रण प्रकार्मी अिक मौँ स emergen ए कि और सांव जोग माई तक अनूसीयों जाती जे उत्तर पुर्विय जे आखो विस्तार चे आसाम, बोडो लेंड आ बद्धा विस्तान नी अंदर जे आदिवासियों छे जे स्ट्रक्चर अमनू छे ए मोंगल जाती नू छे प्रोट ओस्ट्रलोईट जाती ना जे मध्य भारत नी अंदर जे आखो बंगाल थी लई अने गुजरात सुधी ना आखो मध्य भारत नो जे विस्तार चे राजस्तान नो केटलोग भाग आवे मध्य प्रदेश आखो आवे जार्खन नो केटलोग विस्तार आ मध्य विस्ता आधी भारत नीफिस्तार छे ए प्रोट ऑस्ट्रोलोइड जाती नो विस्तार गणाई छे अन्ने धक्षिन द्र जे छे एनि अंदर निगरीटो जाती दक्षिन भारत नी अंदर युझे तो आधी वासिओने त्रहन दिते वीभाजित करी शकाए अनुसुचीत जन जातीन यंदर एमनु आगवी भाषाओ एमना कितलाक भाषा कुड़ो छे जे ओगणिसोन एक्क्यासी मुझब अधिवासियोनी चुम्बोदेर भाषाओ नक्की थेली छे खासकरीने यहमुना जे चार भाषाओकुड हो छे एनाा संदर्मा जुये तो इन्डो आरियन भाषाकुड एनि अंदर जुओं तो उत्तर और रणये उत्तर भारतनों जे विस्तार छे एनी अंदर इंडो आरियन भाषाकूर जोवा मला छे, जे आरियो आवया, अने आ जे आखी भाषाकूर छे ए संस्कृत माती उद्भवियो उख्यावाई छे, अने एक करोड ने 54 लाख थी पन वधारे आदिवासियो ए इंडो आरियन भाषाकूर ना छे, एले सौथी विशा जे दक्षिन भारत ना जे द्रवीर भाषाकूर छे, जेन यंदर तमिल, तेलुगू, कंणर, मल्यालम, आ भाषाकूर ना संदर मा जे आदिवासि भाषावो जन्मी छे, तो प्रक्टी छे, एना संदर मा द्रवीर भाषाकूर छे, निशाद अने किराद भाषाकूर ए पंड छता अंदामान निकोबार औने दक्षिन भारत ना केटलाक विस्तारों ने अंदर निशाद भाशाकूड औने किराद भाशाकूड जुआ मला छे आरी ते जुए तो आदी वासी जनजाती नीए जुद्या-जुदा भाशाकूड अपन आपन ने जुआ मला छे भारत मां अनुसुचित जन जाती ए समक्र भारत मां जुद्य जुद्य विस्तारों मां फैला आये लीजे पन सारीते जुए तो ए लोकों ना जीवन निर्वानी केटलिक आगवी पद्धती हो जे सौथी पहला जुए तो खाद्य संकलन अने सिकार करती आदी जाती हो जंगलों जहां सुधी आदी वासियों नुँ वहन करता था त्या सुधी तमाम प्रकाणुँँ खाध्य शंकलन जैसमा पषçoवनो शिकार हो ए, कोई व्रुक्सनों, कोई पाक ले वाना होए, कोई फळो लेवाना हो एनी अंदर कोई बाद नो ता खाद्य संकलन औने सिकार करती आदी जाती हो जया जंगल विस्तारों मा आदी वासियो वस्ता था त्या आ प्रकार नी आदी जाती ए जीवन निर्वा आ प्रकारे करती थी फर्ती खेती करनारी खेडूत प्रकार नी आदी जाती मित्रो जे ढोडाव वाड़ा विस्तार हो छे खासकरी ने उत्तर पूर्वना हिमालेई नी तलेटी ना विस्तार हो छे अने मध्य भागमा आवी है त्या सुधी ना जे विस्तार हो छे त्या सुधी फर्ती खेती करता आदिवासियो जे फर्ती केती करता आदिवासियो ना सं पची छूटा दाना नाखी देवाना अने कुद्रत आधारित एक खेती थती थी बैके त्रण पाक लिधा पची फरीती कोई विजी जेग्याए स्थडान तर थवानू अने तिया फरीती व्रुक्षोनू छेद करवानू अने तिया आप्रकारे खेती करवानू आरी ते फर्त आधारित खेती खरता ता यह पोटे जे विस्तार मां वस्ता हो एनी आचपास ना विस्तारों मां ए वर्षो शुधी किती विस्तार बदलता है अनुक्तून कफूरत결तात कैती का सम्पूरन और आधारित घिती करता का संत ना यह स्ताय कोई शाती Pos coule करता दिले है खास करीने मध्य भारत नी अंदर दक्षिन भारतना केटला क्रिस्तारों नी अंदर जया सपाट मेधानों छे त्या स्थाई खेती करता आधी जातियों जुआ मणाशे जयाने अंदर गोड, हुंबल, नागा, बोडो आब अधी जे आधी जातियों छे ए स्थाई खेती करना एलोको खेत पेदाशोंने पण विभाजित करी और बजारों मा वेची और बीजी जातियों करता थोड़ीक सम्रुद्ध एवी आलोकोंने कई शेकाई स्थाई खेती करना राजे आधी जाती है तो एमनी जोडे पण खेती ना अत्यंत प्राथमीक साधन होता केटलीक वार तो कुहारी थी साधारन हळनी खेती और बड़त एना थी विशेश कोई आधोनिक साधोन एमनी पासे नहोता खातर रासाइनिक जन्तुनासेक दवाओ और खातर और तो कोई सवाला जुबो नहोती तदो पड़ एलोको कुद्र संपूर्ण एमनी खेती ये कुद्र आधारित रहती थी स्थाई खेती करनारी आधी जाती होँचे पछी वीचरती और पषूपालक तमयने नमईलाक्ष हेक राजस्थान और पंजाब माे तमोजब जाओ तो तो ये जाती होँचे संपूर्ण पषूपालन एंतर भारत तमे उंतर प्रदेस नों उत्तर विस्तार तमयंलो त्यानी जे जाती हो छे एक खास करीने पशुपालन नी अंदर दुधाडा ढोर जैने आपड़के यहां खास करीने बहांसो नूँ एनि अंदर एलोको एटली धार्मीक करीते केस्त्रियों ने पशुपालनू कोई काम ने करवानू वरबर ए रीते दूधने अनवाप पशुपालन करता आता विचरती जाती हो छे जे पशुपालना संदर्भ मा खोराक ना संदर्भ मा छे एक प्रदेश ते विजाप्रदेश वीचर्ण कर रहे छे ए लोको नो मुख्य व्यावसा ये पशुपालन हातो गेटा बक्रा पन होई गाई भेंस पन होई और ए रिते पोता ना पसुपालन व्यवसाय द्वारा पोता नो जीवन निर्वा करती जाती हो पन एक खास करीने ए लोको उत्तर भारत मा वधारे वस्ता जोवा मड़ा छे त्यार बात कारीगर प्रकार नी जाती हो आ जाती हो आपने जानी है छे के मदारी छे के कोई भरत गुधन दोरी पर चलता छे तो भरत गुधन टोपला बनावता साधरी बनावता इवी अनेक आदिवासी आपने प्रदर्शनों मा जोया आसे के कोई साल बनावतु होई कोई स तंख्लित करतु हौए कोई जंगल पैदासों मा ठी आंवेली तमाम वस्तों ने एकतरित करी अने पशवो और हटकाव मा ठी पन वस्तों बनावता हौए एंप्कारीगर प्रकार नीजाती हो थी जै जुदा जुदा प्रकार ना फर्मीचरों बनावी शक है पोशाकों बनाव चेले चे लोक कलाकार प्रकार नी आधी जाती, जे लोको आधी वासी ना जे जुदा जुदा वाध्य चे एमनु जुदुदु संगीत चे ए ग्रामिन समाज मावी अने करी पोता नी कला नु प्रदशन करी अने जे रड़ता था पन कितलीक वार निजानन माटे पन ए लोको पोताना वाध्योंने उप्योग करता था पन छाता है जे लोको अमा महारत आसल करता था ए लोको पोताना जिवन निर्वा माटे पन बहुँज ओचा समूँओ खासकरी ने आ विस्तार मा तमें जुओ तो असाम ना कुकी आदिवासी हो चे एनी अंदर आ कुणर आ कड़ा फिशेश जोवा मना चे असाम ना कुकी आदिवासी हो ए लोक कलाकार प्रकानी आदी जासी तो गुजरात नी अंदर तमें जुओ तो बलील आदिवासी चे ए पन लोक कलाकार ना संदर्व माँ ए लोको जीवन निर्वाहनी पद्धती छे आदिवासियोना संदर्ब मां आवे आपड़ जुए तो परियावरन और संतुलन अने आदी जाती हो भारत में आद संदर्ब मां तेमें जुओ तो आदिवासि खेड़ुतों नी समस्याव समझिये ये पेला एक मुद्धों ये समझवानों छे के परियावरन और संतुलन अने आदिवासियोनों जंगल परनों आधार घटे हो छे स्वतंद्र भारत पहला अंग्रेजोनी नीतीना कारणे जंगलों परना आधिकारों हता एना पर काप आवी गयो तो अने त्यार पची स्वतंद्र भारत नी अंदर पन केटला जंगलों प्रतिबंदित थता एलोकों पर जंगल परना आधिकारों सिमित थे गया आता एले जे संपूर्ण जंगल आधारी थता ए आदिवासियों माटे ए आखी परिस्तिती समस्या रुप बनी गई थी पोताना जीवन निर्वाहना संदर माँ खास करीने खाध्य संकलन जे जंगल माथी करता था अने शिकारी प्रवरुतियों द्वारा पोतानो जे जीवन निर्वाह करता था ए आदि जातियों माटे ए आखी परिस्तिती समस्या रुप बनी गई वर्षा दूशकालो पड़ेया जंगलो नास थायो उद्योगी करण थायो आदुनेकी करण थायो एना कारणे जंगलो नी अंदर उद्योगो प्रवेश्या जंगल ओपर पोता नो प्रभाव घटतो जोयो एना कारणे आधिवासियो जुदी-जुदी समस्याओ मा प्रवेश्या ये समस्याओ आपड़े जोये तो भारत मा आधिवासी खेड़ुतों नी समस्याओ आपरा माने जोय शक्किया आपड़े एक चौकस विषत्ार कापी और विजा विषत्ार मा आ फर्ती खेड़े जोये लांव अगने विषत्याओ रवल आपड़े जोये एमनी पासे खेती ना बहुँज मरियादी साधन होता अने ए लोगों ने खेती विशे कोई टेकनोलोजी नो एमनी पासे कोई स्त्रोत नोतो एना कारणे प्राथमिक खेती एज एमनो जीवन निर्वानों साधन होती जे चिनवाई जता अथवा तो जेनी अंदर कुद्रत आधारित केती होवा थी जो पाक फेल था तो दुशकार नी परिस्तिती आवे चे अती वरुष्टी क्या ना वरुष्टी तमाम परिस्तिती नी अंदर ए खेडू ए समस्यारूप बनी जतो ए आखी परिस्तिती एना माटे समस्यारूप बनी जती थी खेडूतोंने जे पोते उत्पादन करेशे अथवा तो जे पाक पैदा करेशे एना माटे पूर्टु बजार जे ग्रामीन खेडूतोंने मड़तु तु एवो आधिवासियोंने ए बजार मड़तु नहोतु एना कारणे पूर्टो भाव न मड़तो पोता नी जे संपूर्ण जे स्राम छे एना प्रमाण में एमने पूर्टु वर्तर मड़तु नहोतु जमिन नी ओची उत्पादकता वारमवार एक नी एक जमिन पर पाक लेवा थी खातारों नी कोई विशेश पद्धती सिंचाईनी पद्धती नो अभाव रासाईनी खातारों नी जन्तु नाशक दवाव नी एना कारणे जमिन नी फरदरुपता ओची थती ओवा थी एलोको ओची उत्पादकता प्रात करता अने एना कारणे देवा जेवी समस्याओ मा और धाव नो दखेलता था बिन आधिवासियों नो प्रवेश एक बहु प्रवेश एक स्वतंत्र भारत नी अंदर आव मोटी आधिजातियों मा आ समस्या जोग इशकाई चे के बिन आधिवासियों नी जमिनों पर एकलो विशाळ पद्ध पैसारों करेउ और एम नी जमिन पर M-Nich जमीनों पर M-Nate वेट करावता यह बिन आधि जातियों प्रवेश ए पण आधिवासियों माटे समस्यारूप बनी गयू देवू अने वेट सावकारों जमीन दारों एना कारणे ए लोकों देवाओ माँ आव्या अने वेट माँ आव्या अने देवू अने वेट ए वन्स परंपरागत बनतुगी काण के एमना माँ शिक्षण होतू नहीं किटलू देवू छे कई रितनू देवू छे एनी चुकवनी कई रिते करवानी छे पोते दिवसरात मजूरी करी अने पेडी दर पेडी चुकवतो छता एनू देवू ए क्यारे घट्टू नहीं तू साहुकारो द्वारा शोषण भारत नोजे गरिब आदी वासी हतो भारत नोजे पछात आदी वर्ष उए तो जै और शिक्षित हतो एना पर ए शाहुकारो ना शोषण उनोग बनी अने अनेक समस्याओ माई घहरातो हतो वित्रों सहहरी विस्तारों मा जन जातीना संदर मा जू आपड़े जंगल विस्तार , ग्रामीन विस्तार ना संदरह इक ख्याल मेर गएख पॉनड। शहरी विस्तार नीyu जाकी हो छह जो आ՝ आना करता करें की का जुदी है। शेहरी विस्तार माँ जे आदिवासियों आभया, जे लोकों थोड़ू गणू शिक्ष्ण प्राप्त करियों, अथ्वा तो जे लोको उन्नर और कला साथे संकड़ायला आता, जे आदिवासियों ए पोते कला अस्त उद्योगों जानता आता, ए लोको जारे शेहरों ना विवीद खाणों, कॉलसानी खाणोंचे, लिग्नाइट नी खाणोंचे, बोक्साइट, खाणोंचे, रेलवे, रस्ता, आभधा उद्योगों स्वतंद्र बारत माजरे उद्भव्या, त्यारे आ आदि जातियोंने ए बद्धाज कामों नी अंदर, ए मजूरी काम लागियो, एना कारणे ए सहरी विस्तारों मा प्रवेश करवा लागियो, अने ए लोको नाना करण अने शिक्षन नो प्रसार थोयो, वस्तो विनिमाई, उत्पादन मा विनिमाई, उत्पादन ना विनिमाई मा नाना नो व्यहवार, अंगत सिद्धी अने व्यक्तिगत विक स्त्री पूरूस दरज्जाने भूमिकामा परिवर्थन जोवा मढ़िव। नेतागिरी नो प्रकार बढ़लायो। सामाजिक गती शिल्ता प्राप्त करी। वर्ग व्यवस्तामा प्रवेश कर्यो। अंदस्रद्दा अने मन्यताओ पर असर जोवा मढ़ाज। मित्रों सहरी विस्तार नो जे आदिवासी छे ए लोको पर मोटी असर ए थाई कि ए लोको वस्तु ना बढ़ले नाना ने महत्वाप पाला गया। अंगत सिद्धियों ने महत्वाप पाला गया। सामोहिक विकास अने सामोहिक प्रगती ना बढ़ले व्यक्तिगत विकास रूपे हैती एना बढ़ले मालीक औने मजूर ना संदर्भ मा नेतागिरी नो प्रकार बढ़लाई गए होतो सामाजी के गतिशिल्ता प्राप्त करेती एक गरीब वचात व्यक्ती ए सामन्य कारीगर मा थी फॉर्मेन सुधी ए जही शक्तो एवी एनी प्रगती एकली गतिशिल्ता जोवा मड़ाई छे ए लोगों वर्ग व्यवास्तामा वारत मा जे अमीर, गरीब, मध्यम वर्ग आजे वर्गों हाता आर्थीक वर्गों एनी अंदर सहरी विस्तार नो आदिवासी ए प्रवेस वालागियो सौथी पेला एक गरीब औने कितला कादिवाशियो ए मध्यम वर्ग मा आवेता अंदसरद्दाओ औने मान्यताओ तमें आप समझी शको छो के सहरी विस्तार मा आववाना कारणे एक चोकस आधुनीकी करण औने उद्योगी करणना माहोल मा रेवाना कारणे कितलीक अंदसरद्दाओ औने मान्यताओ को असर थाई सभ्य समाज नो संपर्ग जेम जेम बदवाल आगयो एमेम एनी मान्यताओ मा असर जोगा मड़े छे मिद्रो आगर जोई है आगर नी स्लाइड मा तमें जोई शको छो के सहरी विस्तार नी जे जन जाती छे एलोको मा कितलाक परिवर्तनों आवया जे एमा खास करीने पहलू परिवर्तन शिक्षण ना संदरब मा जे एलोको शिक्षण मेड़ाओता थाया शिक्षण थकी नोकरियों मेड़ाओता थाया एलोको व्यावसाई करता थाया जुदा जुदा व्यावसायो करता था है मात्र खेती आधारित व्यावसायो मजूरी अउध्योगीक मजूरी माथी ए लोको दंदा दरफ वाले है ए लोको नी मन्यताओं मा परिवर्तना आवियू रहनाक, खौराक अने पहरवेश जे त्यमनी मूल खासियत हती ए लोको अवे गंदी चालियों मा जुपडाओं मा रहवा लागया थे खौराक नी अंदर जे संपूर्ण मानसाहर करता था एना बढ़ले प्रादेशिक अनुकुलता प्रमाणे ए लोको नो खौराक तयार थावा लागयो पहरवेश जे टूंकी पोतड़ियों पहर था उप वस्त्रपन क्यारेक न पहर था एवा अधि जातियों ए पूर्ण पहरवेश मा आवया था और सामाजिक प्रावड़ती जे लोको गीच विस्तारों मा और अध्योगिक विस्तारों मा रहता था एवी एक आखी सांस्कृतिक जेनी छापती ए सहरी समाज मा आवयो एना कारण एना मा ये परिवर्तन आवयो कि समाजिक प्रावड़ती करतो थो पोताने जर्वियातों ने पूरी करवा माटे चोरी, व्यभिचार, लूट, चोरी आब अध्य वस्तों मा इप्रावड़ूत थोयो अने खास करीने संचार माध्यमोनी असर पण एमना पर जोवा मड़े छे ए लोको टीवी अने जुदा जुदा छापाओ एना माध्यमा शिक्षित जे लोको थाया एना कारणे एलोको माँ जुदी जुदी असर जोवा मड़े छे बारत माँ अनुसुचित जन जाती ना विकास जे अभिगम हो छे ए त्रण प्रकार ना अभिगम हो आपाण जोवा मड़े छे एक संगोपन नो अभिगम छे जे डॉक्टर एल्वी ने आपे हो छे एल्वी ने हम क्या छे के संगोपन नो अभिगम छे एनी अंदर आदिवासी ने एनी संपूर्ण आदिवासी अवस्तामा मुकी देऊ फिरले अती आदीम जे परिस्तिती हती एने जंगल माँ एने एनी संस्कुरूती माँ कोई पणप्रकार्नो विक्षेप्त करेयागर एने एनी रिते जिववाद। एमा कोई दखल करवानी जरू नथी आ शांगोपन्नो अभिगम छे जो एना माँ अस्तक्षेप कर शो एना माँ दखल अंदजीत को तो तमें एनी समस्या वधार हो जो एना प्रस्नो वधार हो जो एनी रिते समग्र प्राक्रूतिक वातारण मा रह शे तो एनी समस्या ओ आपो आप अलतर शे संगोपन नो अभिगम एल्वी ने आपयो छे बीजा अभिगम ना संदर्ब मा जुए तो बीजो अभिगम ए आत्मिय करण नो अभिगम छे आ अभिगम आपनार पन एल्वी न छे एने एम किदू के एवा आदिवासियो जे लोकों ने सहरी संपर्क थायो छे अने संपूर्ण अरीते बाईय संपर्क ना कारणे ए संस्कूरूती ने आत्मसात करीली दी छे आत्मिय करीली दी छे एवा आदिवासियो नो अभिगम छे जेनी अंदर पोता नी जे मूल परम परा छे पोता नी जे मूल संस्कूरूती छे एने संस्कुरुती तरीके उडखावानी पड़ जमने सरम आ रहे चे अने संपूर्ण सहरी और ग्रामीन संस्कुरुती मां जे लोखो प्रवेशी गया चे ए आदिवासी नो आमा समावेस्ताय चे जने अत्मीय करण नो अभीगम आपड़े कहिया चे अने त्रीजो चे एकात अभीगम मां जे आदिवासी पोता नी मूल प्रवाह, मूल संस्कुरुती, मूल धरोहर, पोता नी परंपराओ अब अधिज वस्तु साच वी राके एनी साथे आधोनिकी करण, संस्कुरुती, सहरी करण, उध्योगो और वास्तविक्ता, बंधारन, काइदा अब अधिवस आधि योने, जे में समान स्थान बंधारन मां मड़िऊ, ये बुद्धान ए एकिकरण ना सिद्धान्द मां आभीगमनी अंदर, अल्वीन अने मधन मजूनदारेम कहें, ये लोकोंने पन भारत ना सामान्य नागरिक ना प्रवामां भेडविदेवाई, जे ये ये गंवे अर्थोपार्जन और एक सामान्य भारतिय नागरिक तरीके नुँ जिवन निर्वाय करी शके मित्रो राष्टिय एक्ताना समस्याना संदर्व मा गिन्याती और जन जाती अब बे परिमानों एवाज है कि जे मात्र काईदा थी अथवा तो बंधारणी निर्वाय करी निर्वाय करी शक्षे तो ज आ समस्याने अपने प्रमान मां हडवी करी शक्ये दूर करी शक्षे वानों ए आपने बहुज विचार मांगी लेवी पद्धती छे काणके ग्न्यातीनु जटील मालखू अने जन जाती ओनु जे सांस्कृतिक मालखू छे ए बंदेने तोडबू अने राष्ट्री एक यानों ख्याल विक्सावो ए मारे द्रष्ट्री अगरू लागे छे अवे खुब सुरास बात नहीं नेश्वाई है तेर आपने समक्ष मोखी मित्रो राष्ट्री एक्ता ना जे बे महत्वना एकमो एनी विचे आज आपने वात करी संस्थान वादी जे वार्षो अने विजू गिनाती और जन जाती ने एकमो विचे नी जे केपन गहन चर्च आपने वार्ष गुसर तेर आपने आ खुझ वियाख्यान विचार ने शेखत ने वार्षान आपने राष्ट्र ने चर्चा करे ऐखुए अशा है के आपने आ अखुझ व्याख्यान अपने पुस्तक ने शम मजवामा वदारेसरोड उपयोगी साबीत थशक आँबार नमस्कार टॉक्टर बाबा साहिप आमबेटकर ओपन उनिवरस्टिटी मित्रो सामधियों तो एवू छे के एकलव्य नी एक अथा फरी आगर चाली एकलव्य ए स्वध्ययन्ना मारगे एवा अनुसंधान हात धर्या कि आवखते पांच ने केवड एक बान छोड़्या थी श्वाननी न हिंसा थाई छे न इने हानी थाई छे इने छतापन बस्वानों अवाज बंद थाई जाई छे आवक्ते फरी पाचा द्रोनाचारे ने पांडव तिया आगर उपस थिच्छे द्रोनाचारे पांडव ने आश्चरे थाई छे कि गुरुदक्षे नामा आमे तो तमारो जमना हाथ नो अंगुठो लई लिदो हतो ने छतापन आप आ अनुसंधान करी शक्या एकलव्य हाथ जोडी ने गुरुदेव ने जवाब आपे छे गुरुदेव ए समय पन अने आजे पन उतो डाबा हाथ हे बाण चलावतो हतो आपे मारा जमना हाथ नो अंगुठो लिदो हतो आगर एक अथा माँ जे थयूंते मारो प्रश्ण ए छे के हवे तो एकलव्य है स्वध्य अनुसंधान करिऊं पोतानी ज विद्याने वदारे उत्तम बनावी तो शूं हवे द्रोनाचार युनिवर्सिटी एने प्रमान पत्र आपे एटलू ज नहीं आँ विद्याने पोतानी युनिवर्सिटी मा एक कोर्स तरीके दाखल न करी शके शूं एवो ना था ही शके के एवा किटलाग विद्यारती ओ एकलव्य जेवा जे एकलव्य नी साथे अपरेंटिस तरीके जुडाए आजे आपना देशमा आ विश्वमा एवा अनेक एकलव्यो हशे जे मने केवल पोताना स्वध्येन द्वारा एवी विद्या प्राप्त करी हशे ए तमाम एक लव्यों ने अमारा वंदन छे जोतिर गमय अंतरगत अमें इमने निबंत्रन आपपा मागिये छिए कि जो आप इच्छो तो आपे स्वध्यन ना मार्गती प्राप्त करेला ग्ण्यानने विद्ध्वानों द्वारा प्रमानित करावो अने जो संभव होए तो एमने प्राप्त करेला ग्ण्यानने एक आखे आखा अभ्यासक्रम तरीके डॉक्टर बाबा साहिब आम बेटकर मुक्त विश्वध्याले जगत समक्ष मुकी आपपा माटे तयारी राखे छे आप जोडाव तमसो मा जोतिर गमया प्राव तमसो मा जोड़ाव तरीके